लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के दिन जैसे जैसे करीब आ रहे हैं वैसे वैसे राजनीतिक सरगर्मियां भी बढ़ रही हैं। इस बार चुनाव में PM Modi के खिलाफ I N D I A की तरफ से पीएम उम्मीदवार कौन होगा, इस पर भी अभी तक फैसला नहीं लिया गया है। लेकिन I N D I A के गठबंधनों ने जो संकेत दिया है, उस गठबंधन से जुड़े पार्टियों ने जो संकेत दिया है वो ये कि वो किसे समर्थन करेंगे और किसे नहीं, इसे लेकर उनकी स्थिति साफ दिखाई पड़ रही है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कई सारी ऐसी चर्चाएं हो रही हैं कि भावी नेतृत्व कौन संभालेगा, भावी नेता कौन होगा। इन चर्चाओं के बीच शत्रुघ्न सिन्हा ने अभी से बता दिया है कि Rahul या ममता में से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में वो किसे देखना पसंद करते हैं। Shatrughan Sinha किसे सपोर्ट करते हैं ये भी वो बताते दिखाई पड़े। इसके साथ ही उन्होंने ये संकेत भी दिए कि यही वो दो नाम हैं जो कि रेस में आगे चल रहे हैं। लेकिन पहले ये जान लीजिए कि पीएम की रेस में I N D I A के गठबंधन में चर्चा किसकी हो रही है, क्योंकि इसमें तो छब्बीस दल है। छब्बीस दलों के गठबंधन I N D I A की तरफ से कई नामों पर अटकलें हैं, जिनमें कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, पहली I N D I A की अगुवाई करने वाले नीतीश कुमार, ममता बनर्जी, अखिलेश यादव, अरविंद केजरीवाल, ये वो सारे नाम हैं जो कि अपने अपने क्षेत्र में दिग्गज हैं और इनके सपोर्टर्स ये चाह रहे हैं, इनके गुट के लोग ये चाह रहे हैं कि ये ही I N D I A का नेतृत्व करें। लेकिन शत्रुघ्न सिन्हा की बड़ी बात ने वाकई में एक बार इस चर्चा को फिर से छेड़ दिया है कि आखिरकार I N D I A का नेतृत्व कौन करेगा। चौदह अगस्त को अभिनेता से राजनेता बने शत्रुघ्न सिन्हा से बातचीत हो रही थी, मीडिया के सामने वो थे। उन्होंने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को देश के अगले प्रधानमंत्री के रूप में देखना पसंद करना सही बताया। पूर्व केंद्रीय मंत्री सिन्हा ने तृणमूल कांग्रेस के सदस्य होने के नाते ही कह लीजिए या सांसद होने के नाते कह लीजिए, ममता बनर्जी का नाम ही आगे किया। उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी पार्टी के अध्यक्ष हैं और प्रधानमंत्री के रूप में मैं उन्हें देखना चाहता हूं। टी एम सी के सांसद का यह बयान उस सवाल के जवाब में आया जब उनसे पूछा गया कि वो कांग्रेस के नेता राहुल गांधी को प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में कैसे देखते हैं। उन्होंने पी टी आई को एक इंटरव्यू दिया। इस साक्षात्कार में उन्होंने कहा कि यह देश के लिए बहुत अच्छा होगा कि ऐसे समय में जब हमारे पास राष्ट्रपति के रूप में एक महिला है तो प्रधानमंत्री के रूप में भी एक महिला हो। ममता बनर्जी जैसी तेज तर्रार नेता जिनके पास जनाधार है, इस स्थिति में बिल्कुल सूट करती हैं, उपयुक्त हैं। लोकसभा में आसनसोल का प्रतिनिधित्व करने वाले शत्रुघ्न सिन्हा ने लगे हाथ ये भी कह दिया कि प्रधानमंत्री कौन होगा ये निर्णय उचित समय पर ही लिया जाएगा, लेकिन मेरा कहना यह है कि हमारे पास यानी विपक्षी गठबंधन I N D I A में प्रतिभावान नेताओं की कोई कमी नहीं है। कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस और जनता दल यूनाइटेड सहित अन्य विपक्षी दलों ने भी अपने गठबंधन का नाम Indian National Development Inclusive Alliance के साथ जोड़ा है। शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि हमारे पास युवा और प्रतिभावान राहुल राहुल गांधी भी हैं, जिनमें देश अपना भविष्य देखता है। हमारे पास आधुनिक समय के चाणक्य शरद पवार भी हैं। निश्चित रूप से हमारे पास तेज तर्रार जननेता ममता बनर्जी भी हैं। इसके विपरीत बीजेपी के नेतृत्व वाली एन डी ए के पास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा और कोई नहीं है, ये बात शत्रुघ्न सिन्हा ने कही।
आपको याद होगा PM Modi ने I N D I A को घमंडिया कहा था, न कि इंडिया। इस पर भी Shatrughan Sinha से सवाल हुआ। सिन्हा ने कहा कि चार साल पहले बीजेपी मैंने छोड़ दी थी, तृणमूल कांग्रेस में शामिल होने से पहले कुछ समय के लिए वो कांग्रेस में भी थे, आपको ये भी बता दें। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री को घमंडिया जैसे शब्दों का इस्तेमाल करके गठबंधन का मजाक उड़ाना शोभा नहीं देता, क्योंकि वो प्रधानमंत्री। उन्होंने ये भी कहा कि वो विपक्षी गठबंधन की आलोचना करने के लिए भ्रष्टाचार और भाई भतीजावाद जैसे मुद्दों की बात करते हैं। मैं एन डी ए में रहा हूं, इसलिए दावा करता हूं कि जब भाई भतीजावाद की बात आती है तो बीजेपी और उसके सहयोगी किसी से पीछे नहीं है। भ्रष्टाचार पर उनका रुख तब सामने आ गया जब उन्होंने उन लोगों से गठबंधन किया जिन लोगों पर प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। Shatrughan Sinha का ये गंभीर हमला था। बीजेपी को अपनी चिंता करनी चाहिए, ये बात भी वो कहते नजर आए। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने एकदम तंज व्यंग्यात्मक लहजे में कहा कि जैसा कि मैंने कहा है कि हमारे पास प्रतिभा की कोई कमी नहीं है, बीजेपी को अपनी चिंता करनी चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री कहते रहते हैं कि वो फकीर हैं जो अपना झोला उठाकर चले जाएंगे, तब पार्टी का क्या होगा, क्योंकि हमारे पास नेतृत्व बहुत है और उनके पास नेतृत्व के नाम पर, चेहरे के नाम पर, नाम के नाम पर सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी है। बहरहाल लोकसभा चुनाव से पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर तो यूं ही शुरू ही है, लेकिन I N D I A के गठबंधन पर नेतृत्व किसके पास होगा, कौन कमान संभालेगा, ये चर्चा अभी भी तेज है। और इस पर Shatrughan Sinha ने ममता बनर्जी को नेतृत्व संभालने की बात कही है। उन्होंने कहा कि जैसे राष्ट्रपति एक महिला है तो प्रधानमंत्री भी एक महिला, तेज तर्रार टी एम सी की अध्यक्ष ममता बनर्जी को होना चाहिए।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।